नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
unlock फाइव में मिल सकती है छूट। झारखंड में जारी unlock फोर एक जुलाई की सुबह छः बजे समाप्त हो रहा है। इसके बाद राज्य में लॉकडाउन की स्थिति को लेकर आज या कल तक निर्णय लिया जाएगा। मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक में इस बाबत निर्णय लिया जाएगा कि आगे छूट दी जाए या यथास्थिति बनाई रखी जाए। हालांकि राज्य में क्रमवार दी गई राहत के बाद जनजीवन थोड़ा सामान्य हुआ है। दूसरी ओर अब तक राहत से वंचित रहे unlock फाइव में छूट देने की मांग कर रहे हैं। बता दें कि अभी राज्य में बस परिवहन, जिम संचालन, पार्क, शिक्षण संस्थान आदि बंद हैं। गांव में विशेष महिला पुलिस अफसर की होगी नियुक्ति। मुख्यमंत्री झारखंड के सीएम hemant soren ने घोषणा किया है कि झारखंड में मानव तस्करी पर लगाम लगेगी और झारखंड के ग्रामीण इलाकों में मानव तस्करी पर नजर रखने के लिए राज्य भर में विशेष महिला पुलिस अफसर की नियुक्ति की जाएगी। hemant soren ने कहा, झारखंड में मानव तस्करी के कलंक को मिटाना सरकार की प्राथमिकता है। श्रमिकों के अधिकारों का हनन नहीं होगा। झारखंड के ग्रामीण इलाकों में मानव तस्करी पर नजर रखने के लिए राज्य भर में विशेष महिला पुलिस अफसर की नियुक्ति की जाएगी। नक्सलियों के खिलाफ झारखंड समेत पांच राज्यों की पुलिस ऑपरेशन की तैयारी में। झारखंड में नक्सली समस्या के समाधान के लिए राज्य की पुलिस एक बड़ा ऑपरेशन शुरू करने का मन बना रही है। बता दें, राज्य में पांच राज्यों की पुलिस अब मिलकर नक्सली के खिलाफ अभियान चलाएंगे। झारखंड और उसके पड़ोसी राज्यों में पुलिस का समन्वय बेहतर हो, इसके लेकर कोरोना काल में वर्चुअल मीटिंग हुई। इस बैठक में तय हुआ कि राज्यों के सीमावर्ती इलाकों के थाना प्रभारी और डीएसपी में बेहतर सामंजस्य हो, इसे लेकर समय समय बैठक हो। बता दें, उड़ीसा के डीजी की अध्यक्षता में एक बैठक शुरू हुई। झारखंड, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल के डीजी की इस बैठक में मुख्यालय स्तर के तमाम अधिकारी भी इस बैठक में शामिल हुए। झारखंड में अनुकंपा के आधार पर आश्रितों को मिलेगी नियुक्ति। झारखंड मंत्रिपरिषद की मंगलवार को हुई बैठक में आठ प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई है। इसमें जहां सेवा काल में मृत सरकारी सेवक के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति से संबंधित नीति में संशोधन की स्वीकृति दी गई, वहीं राज्य के सरकारी कर्मचारियों के नेशनल पेंशन स्कीम के तहत सरकारी अंशदान की राशि दस फीसदी से बढ़ाकर चौदह फीसदी कर दी गई है। यह बढ़ोतरी एक जुलाई 2021 से प्रभावी होगी। झारखंड के सरकारी कर्मियों को नेशनल पेंशन स्कीम में अंशदान चौदह प्रतिशत किया गया। झारखंड में नेशनल पेंशन स्कीम के तहत सरकारी कर्मचारियों का अंशदान दस प्रतिशत से बढ़ाकर चौदह प्रतिशत किया गया है। इसके अलावा अनुकंपा पर नियुक्त के लिए अब हिंदी टाइपिंग का ज्ञान अनिवार्य नहीं होगा, लेकिन हिंदी टाइपिंग सीख लेने और इसकी निर्धारित स्पीड प्राप्त करने के बाद ही नौकरी की संपुष्टि होगी।
बता दें, मंगलवार को झारखंड कैबिनेट की बैठक में इस बाबत निर्णय लिया गया। मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में राज्य कैबिनेट की बैठक में आठ प्रस्तावों को स्वीकृति मिली। झारखंड ने केंद्र से मांगे वैक्सीन पर खर्च किए 48 करोड़ रुपए। झारखंड सरकार ने 18 से 44 बरस के युवाओं के टीकाकरण के लिए कंपनियों से वैक्सीन खरीदने पर खर्च हुए 48 करोड़ रुपए की मांग केंद्र सरकार से की है। राज्य सरकार के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण को पत्र लिखा है। उन्होंने झारखंड के पास सीमित वित्तीय संसाधन होने का हवाला देते हुए इस राशि की प्रतिपूर्ति किए जाने की मांग की है। झारखंड की केंद्र सरकार से मांग, वैक्सीन में पाँच प्रतिशत ही हो निजी अस्पतालों का कोटा। झारखंड सरकार ने केंद्र सरकार से मिलने वाली वैक्सीन में निजी अस्पतालों का कोटा 25 प्रतिशत से घटाकर 5 प्रतिशत करने की मांग की है। कहा है कि यह झारखंड जैसे राज्य के लिए बहुत जरूरी है। ऐसा करने से राज्य में टीकाकरण की भी रफ्तार बढ़ेगी। वहीं निजी अस्पतालों के लिए 25 प्रतिशत कोटा तय करने से वैक्सीन का उपयोग समय पर नहीं हो पाएगा। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण को पत्र लिखकर इसकी मांग की है। लोहरदगा में माओवादियों ने पर्यटकों से मारपीट की। झारखंड के लोहरदगा जिले में सेरेदांग थाना क्षेत्र के पर्यटन स्थल धरधरिया और पेसरार थाना क्षेत्र के लावापानी में 20 से अधिक पर्यटकों के साथ सोमवार को हथियारबंद माओवादियों ने मारपीट और लूटपाट की एवं महिला पर्यटकों के साथ कथित तौर पर छेड़छाड़ करके उनके अपहरण का भी प्रयास किया। बता दें, पुलिस सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि इस घटना को माओवादियों ने अंजाम दिया है। उन्होंने बताया कि लावापानी में सोमवार को लगभग 20 युवक युवतियां ने माओवादियों से उनके मोबाइल फोन और कैमरे छीन लिए एवं उनसे बुरी तरह से मारपीट की। एक जुलाई से निजी स्कूलों के खिलाफ मौन प्रदर्शन। झारखंड अभिभावक संघ की वर्चुअल बैठक मंगलवार को अध्यक्ष अजय राय की अध्यक्षता में हुई। बैठक में विभिन्न जिलों के अध्यक्ष, प्रदेश पदाधिकारी सहित बड़ी संख्या में अभिभावक शामिल हुए। अजय राय ने कहा कि अभिभावकों ने अपने अपने जिलों की परिस्थितियों से अवगत कराते हुए अपनी पीड़ा बताई। कई अभिभावक निजी स्कूल प्रबंधन के शोषण की कहानी बताते हुए भावुक हो गए। उन्होंने कहा कि बैठक में रांची के उपायुक्त छवि रंजन द्वारा अपने ही आदेश को वापस लिए जाने के फैसले की अभिभावकों ने निंदा की है। बैठक में आए सुझावों को देखते हुए झारखंड अभिभावक संघ ने राज्य स्तरीय आंदोलन की घोषणा की। इसके तहत अभियान का नाम सात वार सात गुहार रखा गया है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 1005 है। वहीं झारखंड में कुल मौत की संख्या 5111 है। भारत में पैंतालीस हज़ार छः सौ इकतालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख इकतीस हज़ार आठ सौ तीन है।
देश के 25 अति नक्सल प्रभावित जिलों में झारखंड के 8 जिले शामिल। देश के 25 अति नक्सल प्रभावित जिलों में झारखंड के 8 जिले शामिल हैं। इन जिले में चतरा, गिरिडीह, गुमला, खूंटी, लोहरदगा, लातेहार, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। सूत्रों ने बताया कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने केंद्र की एसआरआई स्कीम के तहत नक्सल प्रभावित जिलों की समीक्षा की है। समीक्षा के दौरान गृह मंत्रालय ने पाया कि पूर्व में देश भर के 90 जिले नक्सल प्रभावित थे। अब इन जिलों की संख्या घटकर 70 रह गई है। केंद्र ने 70 में से 25 जिलों को अति नक्सल प्रभावित माना है। देश के अति माओवादी प्रभावित वाले 25 में 8 जिले झारखंड के हैं। झारखंड के 8 जिले माओवादियों के सक्रियता के लिहाज से अति माओवादी प्रभावित श्रेणी में हैं। बस परिचालन की मांग। झारखंड प्रदेश बस एसोसिएशन ने राज्य सरकार से 1 जुलाई से बसों के परिचालन की अनुमति मांगी है। प्रदेश अध्यक्ष सच्चिदानंद सिंह ने इस संबंध में परिवहन मंत्री चंपई सोरेन और परिवहन सचिव के के सोन को ज्ञापन सौंपा। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह 22 अप्रैल को लगाया गया था, तब से बसों का परिचालन बंद है। झारखंड में 2 जुलाई तक 6 लाख डोज पहुंचेगी। झारखंड में कोरोना वायरस टीकाकरण अभियान पर ब्रेक लग सकता है। बता दें, लक्ष्य के अनुरूप वैक्सीन नहीं होने से संभावना जताई जा रही है कि राज्य में अगले तीन दिन तक टीकाकरण अभियान बंद हो सकता है। वहीं मंगलवार को गिरिडीह और रांची के कुछ टीकाकरण केंद्र से लोगों को मायूस होकर लौटना पड़ा। बता दें, राज्य में वैक्सीन की 11 लाख डोज कम मिली है। राज्य में हर दिन ढाई लाख टीकाकरण का लक्ष्य निर्धारण किया गया है। झारखंड में टीबी उन्मूलन में आखिरी पायदान पर पहुंचा धनबाद। टीबी उन्मूलन अभियान में धनबाद जिला पूरे झारखंड में सबसे अंतिम स्थान पर पहुंच गया है, जबकि पड़ोसी जिला बोकारो बाईसवें स्थान तथा गिरिडीह बीसवें स्थान पर है। बता दें, टीबी उन्मूलन को लेकर झारखंड के सभी जिलों की जारी ताज़ा रैंकिंग के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम सबसे पहले स्थान पर है, जबकि गोड्डा दूसरे, वहीं देवघर तीसरे स्थान पर है। आंकड़ों की माने तो कोरोना से अधिक टीबी से ग्रसित ग्रामीण हैं। लौह अयस्क खनन करने वाली कंपनी शाह ब्रदर्स को फिर से रद्द खनन पट्टा से खनन की अनुमति दिए जाने के खिलाफ विधायक सरयू राय ने मंगलवार को अपने रांची के डोरंडा स्थित आवास में संवाददाता सम्मेलन की। उन्होंने कहा कि यह पहली बार है जब बिना किसी सक्षम पदाधिकारी के आदेश के पश्चिमी सिंहभूम जिले के जिला खनन पदाधिकारी ने खनन पट्टा रद्द हो चुके खदान से लौह अयस्क भंडारण को बचाने के लिए चालान दे दिया और वहां के सरंडा वन प्रमंडल के वन अधिकारियों ने भी इस लौह अयस्क के परिवहन के लिए अपने स्तर से परमिट जारी कर दिया। उन्होंने इसकी शिकायत मुख्यमंत्री hemant soren से भी की है। धन्यवाद।